नमस्कार सिटिपोच लाइब में आपका स्वागत हैं मैं हूँ प्रिया कपटेल और अब बढ़ते हैं आप तक की बड़ी खबरू क्यों पिहार के पुर्वम मुख्य मंत्री RGD सुप्रेमो लालुयादम ने पिछले 24 घंटों में दूसरी बार CBI में जारी आंतरी कती रोध पर ट्वीट कर केंदर सरकार पर निशाना साधा है लालुयादम ने अपने ट्वीट में केंदर के BJP सरकार पर संभिधान के साथ हर रात के अंधेरे में खेल करने का आरोप लगाया है गौर्टलब है कि इससे पहले भी लालुयादम ने ट्वीट करते हुए CBI की तूलना उस हिरन से की थी जो कि अपनी ही नावी की कस्तूरी को अपने आसपास ढूनता रहता है लालु ने केंदर सरकार पर देश के संभिधान संग रात के अंधेरे में खेल करने इसमें बदलाव करने की कोशिस का आरोप लगाया है लालु ने कहा कि जो लोग बावा साहिब के संभिधान पर बुरी नजर रखते हैं उन्हें जनता माप नहीं करेगी मगेबंदी नितीज कुमार दहेज प्रथा बंद करवाने की लाग कोशिस कर ले दहेज वारी शादियां रोज हो रही है किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा ना कोई महिला दहेज के लिए प्रतारित होनी की शिकायत लेकर ठाने पहुंचती है कुछ ऐसा ही मामला मुंगेर के बासुदेब की है जहां रेनु देवी अपनी बेटी के शादी एक यूबग से की थी जिसके बाद दहेज के लिए सच्वाल वालों ने विवाहिता तथा उसके परिवार को बुरी तरह से मार पीट की और जख में कर दिया जिसके बाद सुचना मिलने पर थाना परवारी मौके पर पहुंचे और पुर्णी असदर अस्पताल में सभी को भरती करवाया और मामले की जांच कर रहे है बिहार में एनर्सी लागो करने के लिए अररिया में बिहार बचाओ संगर समीती के बैनर तले एक दिवसी धर्ना दिया गया यह धर्ना अस्थानी चान्दी चौक के समीब कारियल पार्क में दिया गया मौके पर चन्दु शेखर बबन ने कहा कि घुस्पायटियों की बज़ा से सुरक्षा खत्रे में है हमारे लोगों का हकमारी भी किया जा रहा है सभी राजनेरी दलों को इस मुद्धे पर एक मत रखना होगा सासाराम में दो प्रेमी जोडों का आजीब बाग्या सामने आया है जहां प्यार में पागल दो प्रेमी एक दूसरे के साथ रहना तो चाहते हैं की शादी करने से इंकार कर रहे हैं जब भी लड़की के परिजन लड़के को शादी के लिए कहते हैं तो लड़का मुकर जाता है इतना ही नहीं लड़की पक्ष जब अपने बेटी की शादी कहीं दूसरी जगत दाय करते हैं तो उस प्रेमी ने उस शादी को भी तुड़व लेकिन कल लड़की की बड़ी जनों के हाथ लगया जिसके बाद की बिस सरक पर ही उसके जम कर पिढ़ाई कर दी गई हाला कि पुलस इस मामले को आप से सहमाती से सुलजाने की कोजिस कर रही है बहीं प्रेमी का शादी के लिए तयार तो हुई है जबकि प्रेमी अब भी शादी से इंकार कर रहा है राधाने पटना से सटे बेटा परखंड में एक तेरा वर्सिये की सोरी की साथ सामोहिक दुसकर्म किये जाने का मामला सामने आया है पिरिता की सोरी ने बताया है कि तीन दिन पहले उसी के गाउं की दो लड़के जब्रन उसे पकड़ कर एक घर में ले गया और उसके साथ गलत किया साथ ही उसकी गंदी तस्वीरें भी बनाई और उसे वाइरल कर देने की धंकी देते हुए पिरिता की मताबिक यूपको ने उसे और उसकी परिवार को जान से माने की धंकी भी दिये एधर पिलस सा मामले की छानमाइन कर रही है जहानाबाद में दुरगापूजास में महिलाओं को ब्लेड मारकर घायल करने के विरोध में सिफसेना नेका को मोर से लेकर आर्वल मोर तक आकर उसमार्श निकाला सिफसेना के कारेकरताओं का कहना है कि दसाहरा के दिन महिलाओं पर ब्रेश से हामला किया जाना एक गंभीर मामला है इस पर परसासम को करी कारेवाई करनी चाहिए और दोस्यों को जल से जल गिरपतार कर साजा देना चाहिए सिफ सेना ने महिलाओं के हग की बात करते हुए चेताब नी दी है कि यदि परशासन द्वारा जल्द ही कोई कारेवाई नहीं की जाती है तो सिफ सेना पूरे बिहार में आंदोलन करेगी वहीं जहानाबाद कोडाना ओपी के पटना गया इने इस तिरासी पर लोधीपूर गाउं के समय पस साइंकिल से कोचिंग जा रहे है एक छात्र को तेज रफ्ता डंफर ने रौन दिया जिसे कि घटना स्तर पर ही छात्र की मौत हो गई घटना के बाद आकरोसित लोगों ने मौबजे की मांग को लेकर सरक जाम कर दिया मामले गुशान्त कराने गई पुलिस को देखते ही ग्रामीन उग्र हो गया और पुलिस पर पत्राव कर दिया जिसमें कि चार पुलिस कर में गंभी रूप से जख्मी हो गया है खबरों की ज़्यादा जानकारी के लिए आप लॉग इन कीजिए citypostlab.com पर